हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे और आपकी preparation अच्छी चल रही होगी। जो लोग भी अप्रेंटिस में, ए, में इंटरेस्टेड हैं उनके लिए गुड न्यूज़ है, और साथ में जो लोग GATE में अच्छा परफॉर्म नहीं किए हैं उनके लिए भी गुड न्यूज़ है कि आप HAL के थ्रू, Hindustan Aeronautics Limited, लिमिटेड के थ्रू एक अप्रेंटिस जॉब का जॉब निकाला गया है, जिसमें आप जाकर देख सकते हो कैरियर में। यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू होगा आपका बैंगलोर में, प्रॉपर तरीके से सारे एलिजिबल हैं। इस पे जब आप क्लिक करोगे तो एक नया आपको पेज खुलेगा और इस पीडीएफ को आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाओगे। तो इसको एक बार मैं गो थ्रू कर देता हूँ ताकि जो लोग इंटरेस्टेड हों उनको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए कि हाँ ये क्यों इंपॉर्टेंट है। देखो, खराब कॉलेज से एमटेक ज्वाइन करना जस्ट टू गेट 12,400, उससे बेहतर है कि आप इस जॉब को अच्छे से देखो। बस एक मिनट देख लो, मेरे बातों को समझ लो, ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ इसमें क्या-क्या होने वाला है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा इस वीडियो को, ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे और भी फर्दर वीडियोस लाने के लिए। तो यहाँ देखो बहुत सारे डिसिप्लिन है जो एलिजिबल है, सारे डिसिप्लिन एलिजिबल है। बीई बीटेक का अगर ले लोगे तो सारे हो गए, साथ में बीए बीएससी सब। तो मेरे जो स्टूडेंट है अराउंड समझो तो Electrical के हैं, तो यहाँ देखो Electrical एंड इलेक्ट्रॉनिक्स भी एलिजिबल है, साथ में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन भी एलिजिबल है, सिविल एंड मैकेनिकल सारे, कंप्यूटर साइंस भी एलिजिबल है। जो टाइम होने वाला है, वॉक इन डेट जो है 5 जून को है, आपको बैंगलोर जाना पड़ेगा और सुबह 8 से लेके 2 बजे का टाइमिंग है जिसमें आपके इंटरव्यू होंगे, ठीक है। अब इंटरव्यू जो होंगे उस, उसके बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन है। सिलेक्शन में सीधे ये बोल दिया है कि फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि आपका कुछ score देखा जाएगा, वैसा कुछ नहीं है। और इसमें देखोगे तो आपको ये सब कैंडिडेट जो रिपोर्ट आप कर रहे हो वेन्यू पे, आप ये सब लेके जाना, ठीक है। एसएससी के 10th का मार्कशीट हो गया, डिग्री सर्टिफिकेट हो गया, सेमेस्टर का मार्कशीट हो गया, सीजीपीए, रिजर्व कैटेगरी के आपके पास है तो डिटेल्स ऑफ रजिस्ट्रेशन आप इस पर क्लिक करके कर सकते हो। स्टाइपेंड जो आपको मिलेगा वो स्टार्टिंग में 12 महीने के लिए कोर्स होने वाला है, ठीक है, ट्रेनिंग। तो 12 महीने में आपको 9,000 per month, 9,000 per month for degree holders and 8,000 per month for diploma holders होने वाला है। अब देखो, जो लोग बीई बीटेक करके इधर उधर भटकते रहते हैं और 8,000 9,000 की जॉब करते हैं, उससे बेहतर है कि आप इस इंटरव्यू को दे लो, ठीक है, क्या पता आपकी हो जाए। दूसरी चीज़, जो लोग किसी भी कॉलेज से apart from I I Ts and top N I Ts को छोड़ के किसी भी कॉलेज से आप एम टेक का प्लान करते हो जस्ट टू गेट 12,400 स्टाइपेंड, तो आप उसको ड्रॉप करके इसको ज़रूर आप दे लो, ठीक है। बैंगलोर आपको एक बार जाना होगा मान लिया, लेकिन जाकर अगर आप दे लोगे तो उससे फ़ायदा क्या होगा कि आप, आपको एक तो ये पॉकेट मनी का प्रॉब्लम जो है वो ख़त्म हो जाएगी, और उसके अलावा 9000 पर मंथ के बाद भी आपके बाकी जो अलाउंस होते हैं वो सब भी दिया जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि 9000 पर मंथ ही मिल रहा है, उसके साथ साथ बाकी रहना भी होगा, आई थिंक वो सब भी देंगे ये लोग, है ना, क्योंकि बैंगलोर में 9000 में सर्वाइव करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो रहने के लिए प्रॉपर तरीके से दिया ही जाएगा, मुझे जहाँ तक लग रहा है। मस्ट भी कॉपी इतना पढ़ लेते हैं एक बार, है ना। इन एडिशन देखो सब्सिडाइज कैंटीन फैसिलिटी अवेलेबल है, ठीक है, तो आपको दिक्कत है नहीं। और स्टाइपेंड जो है 50% HAL पे करती है एंड 50% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे करता है, ठीक है। Apprentice programme will commence from कहाँ से, फर्स्ट आठ, एक आठ पंद्रह एंड बाईस जुलाई से आपके स्टार्ट होंगे, ठीक है। तो उससे पहले आपके इंटरव्यू जो होने वाले हैं वो कि कब होने वाले हैं, 5 को, ठीक है। जो म-, मोस्ट प्रोबेबली मैं देख रहा हूँ अपने इंजीनियरिंग डबल ई सी के जो है वो आपके पाँच जून को होने वाले हैं, एक बार जाके दे लीजिए, ठीक है। एम टेक खराब कॉलेज से करने से अच्छा है आप ये दे लो, आपको एडवांटेज में रहोगे, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, एक साल आपके पास इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस आएगी और उस एक्सपीरियंस के बेसिस पे आपको फुल टाइम वहाँ पे जॉब मिलने वाला है, तो ये बहुत ही आपके लिए एडवांटेजियस है, ठीक है। ऐसे और भी वीडियोस वगैरह जो भी हमें मिलेगा मैं प्रॉपर तरीके से जॉब अपडेट्स आपके लिए लाते रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और उसके साथ साथ जो लोग भी इंटरेस्टेड होते हैं भाई GATE में preparation करने के लिए, तो उनको मैं बता दूं, हमारे Sanjay Rathi sir analogue electronics GATE 25 के लिए ले रहे हैं, लाइव क्लास है, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली ये कब से चलेगा, तो ये चलेगा आपका फर्स्ट जून से, ठीक है। तो लाइव क्लास जो स्टार्ट हो रहा है वो फर्स्ट जून से स्टार्ट हो रहा है और फर्स्ट जून आप कूपन कोड लगा सकते हो, सेवेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है मई सेवेंटी। जो लोग भी इंटरेस्टेड है GATE की तैयारी करने में double E C I N के, वो इसको ले सकते हैं। मई सेवेंटी से सेवेंटी परसेंट आपको ऑफ मिल जाएगा और ये वैलिडिटी जो है इकतीस मई तक रहेगा। फर्स्ट जून से हम लोग लाइव क्लास स्टार्ट कर देंगे। Along with this double E के और भी कोर्सेज है जो मैं डील करता हूँ, वो भी आप देख सकते हो। कहाँ जाना है आपको, Neospark online dot com पर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके अवेल कर सकते हो, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को। ऐसे और भी ट्रेनिंग के वीडियोज़ या फिर जॉब अपडेट्स होंगे मैं बिल्कुल लेकर आते रहूँगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको देना चाहिए, अगर आप घर में बैठे हो तो बिल्कुल जाकर दे लो, क्या फ़ायदा, क्या पता मतलब हो जाए। घर में बैठने से अच्छा है कि भाई कहीं से ट्रेनिंग करो, है ना, और ट्रेनिंग में आपको स्टाइपेंड भी उठाओ, क्या दिक्कत है, है ना। एक साल का एक्सपीरियंस होगा आपको, क्या कहते हैं, कंपनी में क्या चल रही है अंदर वो पता चलेगा। तो उसके बाद उसी के बेसिस पे फुल टाइम भी आपको ऑफर मिलेगा और उसके बाद आप कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। तो आगे बढ़ना is more important then घर में बैठे रहना, ठीक है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी कोर्स चाहिए तो आप Neospark online dot com पर आ जाइए। Thank you.